देवपुर नाम के एक गांव में कीर्ति और बालू नाम के भाई बहन रहा करते थे। उनके माँ बाप कर्ज का भार सहन नहीं कर पाए, इसलिए उन्होंने आत्महत्या की थी, जिस कारण कीर्ति और बालू अनाथ हो गए थे और एक छोटे से झोपड़ी में रहते हुए भीख मांगते थे। कोई दयावान उनको दान देता तो उसे खाकर जी लिया करते और अगर कोई रुपए देते तो उनसे ब्रेड खरीद कर खा लिया करते। एक दिन एक पेड़ के नीचे खड़े होकर भीख मांग रहे थे। दीदी, ऐसे हमें कब तक भीख मांग कर जीना होगा? जब तक हम बड़े नहीं हो जाते तब तक। जब हम बड़े हो जाएंगे तो तुम एक नौकरी करना और मैं भी करूँगी, तब हम उन पैसों से खुशी से रह सकते हैं। तो फिर दीदी हम जल्दी से बड़े हो जाते हैं। अपने भाई की मासूम बातों को सुनकर कीर्ति को हंसी आई। तभी वहां से हरीश नाम का एक लड़का स्कूल के यूनिफॉर्म में बैग लिए जा रहा था। उसे देख रहे भाई बहन बहुत दुखी हो जाते हैं। दीदी, अगर अपने माँ बाप जिंदा होते तो आज हम भी स्कूल यूनिफॉर्म पहनकर स्कूल जाते, है ना? हाँ भाई, पर अब तो हमारे माँ बाप नहीं है ना, हम बिना माँ बाप के अनाथ बच्चे हैं। कीर्ति की ये बात सुन बालू को बहुत दुख हुआ। वो रोने लगा और वहां से तेजी से कहीं जाने लगा। उसके पीछे पीछे कीर्ति भी निकल पड़ी। दोनों अपने घर पहुंचते हैं। बालू घर पर रखे संदूक में से कुछ इनाम बाहर निकाल कर रखता है, जिसे देख कीर्ति रोने लगती है। आप जानती हो ना यह क्या है? हाँ भाई, जानती हूँ। ये पढ़ाई के लिए मिला हुआ इनाम, ये क्लास में फर्स्ट आने का इनाम, क्विज में मिला हुआ इनाम, रनिंग रेस में मिला हुआ इनाम, ऐसे कई इनाम जो हमें मिले थे। फिर हमें इतने इनाम मिले तो पढ़ना क्यों नहीं चाहिए दीदी? क्योंकि हम अब अनाथ बच्चे हैं, हमें खाना देने वाला ही कोई नहीं। ऐसे में क्या कोई स्कूल की फीस भी भरेगा? दीदी, आप जो कह रही हो वो सही है, पर मुझे पढ़ाई करनी है दीदी। मुझे भीख नहीं मांगना, मुझे खाना नहीं चाहिए, मुझे किताबें चाहिए। क्या मेरा मन नहीं करता होगा बालू? मैं वो सब नहीं जानता। मुझे पढ़ाई करनी है, खूब पढ़ाई करनी है। और इसे देख मम्मा पापा जहाँ भी हो वो बहुत खुश होंगे। फिर उस दिन उन दोनों ने ये ठान लिया कि वे दोनों तब से स्कूल जाया करेंगे और इसके लिए किताबों का जुगाड़ करने के लिए वे दोनों एक घर के सामने गए। माई, माई! उनकी आवाज़ सुनकर अंदर से पार्वती बाहर आई। मैले कुचेले कपड़ों में बच्चों को देखकर, अभी मैंने खाना नहीं बनाया है, जाओ बाद में आओ।
पर माई जी, हम खाने के लिए नहीं आए हैं।
तो फिर क्या चोरी करने के लिए आए हो?
नहीं माई जी, हम दोनों पढ़ना चाहते हैं। इसके लिए आपके पास अगर किताबें, पेंसिल, कलम हो तो हमें दे दीजिए ना। बस यही मांगने आए थे।
ये सुन पार्वती आश्चर्यचकित हुई। क्या? तो आजकल ये भी मांग रहे हो?
माई, हम बिना माँ बाप के अनाथ बच्चे हैं, मना मत कीजिए। बस यही मांगने आए थे, इसीलिए हम दोनों ये मांगने के लिए आए हैं। गलत लगे तो माफ कर दीजिए।
गलती कुछ नहीं है, वैसे भी मेरे बच्चे ना पढ़ते हैं ना लिखते हैं, वो शेल्फ में रखे रखे क्या करेंगे? कम से कम तुम्हें दूंगी तो तुम दोनों पढ़ तो लोगे, किसी काम आएगा। तुम्हें आगे भी कुछ जरूरत पड़े तो कह देना।
ऐसा कहकर घर के भीतर जाकर कुछ किताबें, पेंसिल और कलम लिए बाहर आई और उनको दिया। दोनों भाई बहन इस तरह कुछ घरों में जाकर किताबें मांगते हैं और कहीं खाना। इस तरह दोनों भाई बहन जैसे तैसे अपना गुजारा करते हुए स्कूल जाने लगते हैं और मन लगाकर पढ़ाई करते हैं। ऐसे ही दिन बीते। एक दिन कीर्ति और बालू स्कूल से अपने घर के लिए लौट रहे थे, तब रास्ते में उन्हें एक किताब गिरी हुई दिखाई दी। सड़क के दूसरी ओर से आ रही बस को बिना देखे बालू उस किताब को उठाने गया। बस की हॉर्न सुनकर कीर्ति ने तुरंत उस बस को देखा। उसने अपने भाई को आवाज लगाते हुए तुरंत उसे वहां से ढकेल दिया। कीर्ति उस बस से टकरा गई और वहां से उड़कर वो फुटपाथ पर गिर गई। अपनी बहन को बेहोश हालत में देखकर बालू घबरा गया। कीर्ति वहां पर खून में लथपथ पड़ी हुई थी, वो हिल नहीं रही थी। दीदी उठ जाओ दीदी, तुम भी मुझे छोड़कर माँ बाबूजी के पास नहीं चले जाना। मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता दीदी, मेरा सिवाय तुम्हारे इस दुनिया में कोई नहीं।
उन दोनों को इस हालत में पास खड़ा एक आदमी देख लेता है और तुरंत उन्हें बनाना ड्रीम्स नाम के हॉस्पिटल में एडमिट कराता है। हॉस्पिटल के ऑपरेशन थिएटर में कीर्ति का इलाज हो रहा था और बाहर रेड लाइट जल रही थी। कुछ आधे घंटे बाद रेड लाइट बंद हुई और डॉक्टर बाहर आकर, अब उनकी जान को कोई खतरा नहीं, पर हमें उनका एक पैर काटना पड़ा।
डॉक्टर की बात सुनकर बालू असमंजस में था। जिंदा है इसलिए खुश हो या पैर कट गया इसलिए दुखी हो, उसे समझ नहीं आया। ऐसे ही कुछ दिन गुजर गए। एक दिन बालू स्कूल यूनिफॉर्म में स्कूल के लिए निकल रहा था, पर कीर्ति एक छड़ी के सहारे पेड़ के नीचे खड़ी भीख मांगने लगी। शाम होने पर कीर्ति कुछ रुपए लेकर घर लौटी। अपने दीदी से बालू ने कहा, दीदी मुझे माफ करना, अगर उस दिन मैंने एक पल भर के लिए देख लिया होता तो आज आपका जीवन अपाहिज नहीं बना होता। यूं बालू दुखी हो रहा था।
वो तिलकपुर नाम का एक गांव था जहां पर एक टूटा फूटा घर था जिसमें दो बच्चे रहा करते थे। वे दोनों अनाथ बच्चे थे। उनका इस दुनिया में कोई नहीं था, इसीलिए वे दोनों एक होटल में काम करते हुए वहां पर तीन समय की रोटी खाते हुए जी रहे थे। शाम होने पर उस घर आकर वहां पर सो जाया करते। ऐसे ही उनकी जिंदगी चल रही थी, ऐसे ही दिन गुजर रहे थे। फिर आया गणेश चतुर्थी का दिन। उस दिन उनके होटल मालिक ने कहा, कीर्ति और बालू, कल तुम्हें होटल आने की कोई जरूरत नहीं। कल गणेश चतुर्थी है ना, मेरे घर पूजा होगी। आप दोनों को भी पैसों की जरूरत होगी ना, ये लो कुछ रुपए और कल तुम भी त्योहार मना लेना। ऐसा कहकर मालिक ने उन्हें पैसे दिए। बच्चों ने खुश होकर वो पैसे लिए और अपने काम में लग गए। उस दिन का काम खत्म कर वे दोनों खाना खाकर वहां से घर चले जाते हैं। घर पहुंचे भाई बहनों ने एक दूसरे से ऐसे बातें की,
दीदी, क्या हम भी अपने घर में गणेश जी को बिठाएंगे?
हमारा घर इतना साफ सुथरा नहीं है ना, पता नहीं गणेश जी अपने घर रहना चाहेंगे या नहीं।
दीदी, हम पूरी रात जाकर बहुत मेहनत से सारे घर की सफाई करेंगे।
उस बात पर कीर्ति ने भी हामी भरी। फिर दोनों ने मिलकर घर की सफाई करनी शुरू की। घर की सफाई करते करते रात के बारह बज गए थे। तब कीर्ति ने भाई से कहा,
सुन बालू, पता नहीं कल हमें गणेश जी की प्रतिमा मिलेगी या नहीं। क्या हम खुद गणेश जी की मूर्ति बनाएं? तू क्या कहता है?
बालू ने अपनी दीदी की बात मानी। फिर वे दोनों घर के आंगन में जाकर मिट्टी को इकट्ठा कर उन दोनों के छोटे हाथों से एक सुंदर सा गणेश बनाते हैं। गणेश की प्रतिमा बनाते बनाते उन्हें दो घंटे लग जाते हैं। इस तरह गणेश जी की मूर्ति बनाने के बाद उन दोनों ने अपने हाथ धोए और घर जाकर सो गए। फिर अगली सुबह दोनों नहा धोकर तैयार हो जाते हैं और पूजा में लगने वाले फूल पत्तों को इकट्ठा करते हैं। तब कीर्ति ने कहा,
बालू, मैंने सुना है गणेश जी को मोदक बहुत पसंद है, पर हमारे पास नहीं है ना। तुम तुरंत सीता आंटी के हलवाई वाली दुकान जाकर मोदक ले आना।
ऐसा कहकर कीर्ति ने उसे कुछ पैसे दिए। बालू ने पैसे लिए और सीता आंटी के शॉप से उसने कुछ मिठाइयाँ ली और घर वापस लौटा। फिर उन दोनों ने भगवान के सामने प्रसाद चढ़ाकर भजन गाने लगे। यूं अपने छोटे छोटे हाथों से जैसे उनसे बन पा रहा था वैसे उन्होंने भजन की। फिर कीर्ति ने गणेश जी के सामने लड्डू और मोदक का भोग चढ़ाकर कहा,
सुन बालू, अब हम दोनों को बाहर जाना चाहिए क्योंकि गणेश जी घर पधार कर ये प्रसाद खाएंगे। चल चल बाहर निकलते हैं।
ऐसा कहकर वे दोनों घर के बाहर चले गए। उनके जाते ही घर में गणेश जी प्रकट हुए और उन्होंने वहां पर रखे मोदक और लड्डू का भोग लिया। तब बालू ने कहा,
मैं घर जाकर देखता हूँ कि गणेश महाराज आए हैं या नहीं।
ऐसा कहकर बालू झांक कर घर में देखने लगा। तब कीर्ति ने कहा, मैंने कहा ना ऐसे नहीं देखते। दीदी के लाख मना करने पर भी बालू नहीं रुका, वो देखे जा रहा था और उसने गणेश जी को अंदर खाते हुए देखकर,
अरे वाह, गणेश जी सच में आए हैं और वो खा रहे हैं।
ऐसा जब बालू ने कहा, कीर्ति आश्चर्यचकित हो गई। क्या तुम सच कह रहे हो? फिर कीर्ति भी झांक कर देखने लगी। उसको सच में वहां पर गणेश जी दिखाई दिए। ये दृश्य देखकर दोनों बहुत खुश हो गए।
अरे हाँ, ये तो सच में गणेश जी अपने घर पधारे हैं। अब हमारे सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। सच में गणेश जी हैं, वे हमारे लिए आए हैं।
ऐसा कहते हुए वे दोनों रोए जा रहे थे। उन्हें खुद समझ नहीं आ रहा था कि वे क्यों रो रहे थे। तभी दरवाजा खोलकर गणेश जी बाहर आए। उन्हें देखकर दोनों बहुत खुश होते हुए बोले,
हाँ गणेश महाराज।
ऐसा कहते हुए वे दोनों गणेश जी के गले लग गए। गणेश जी ने उन्हें कहा, बच्चों, तुम दोनों ने मेरे लिए बहुत मेहनत की है, इसलिए मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ। ऐसा कहकर उन्होंने अपनी शक्ति से दो संदूक वहां प्रकट किए।
बापा, इसमें क्या है?
गणेश जी ने कहा, तुम खुद खोलकर देख लो। ऐसा कहकर उन दोनों को एक एक संदूक खोलने के लिए दे देते हैं। एक संदूक से एक औरत निकली और दूसरे से एक आदमी। बच्चे उन दोनों को देखकर बहुत चौंक रहे थे। तब गणेश जी ने उनसे कहा, तब गणेश जी ने कहा, बच्चों, तुम्हें चौंकने की जरूरत नहीं, ये दोनों तुम्हारे माता पिता हैं। बच्चों ने जैसे ही ये जाना खुश हो गए और अपने माँ बाप के पास गए। फिर गणेश जी ने उनसे कहा, जिन बच्चों को तुमने खोया था ये वही है। तुम्हारे शत्रुओं के कुकर्मों के कारण वे बिछड़ गए थे। अब तुम सब साथ में हो, बिना विघ्नों के खुशी से रहो। ऐसे गणेश जी ने उन्हें आशीर्वाद दिया। वे सभी बहुत खुश हो जाते हैं। कीर्ति बालू को अपने माता पिता वापस मिल जाने पर वे दोनों बहुत खुश हो जाते हैं। तब उनके माता पिता ने भी कहा, बच्चों, जब तुम छोटे थे तभी हमारे एक दुश्मन ने तुम्हें हमसे दूर कर दिया था। तुम्हें हर जगह ढूंढा हमने, पर तुम्हारा कहीं पता नहीं चला। आज गणेश जी की कृपा से तुमसे मिल पाए हैं। ऐसे माँ ने उन दोनों से कहा। वे दोनों ये जानकर बहुत खुश हुए। गणेश जी ने उन सबको आशीर्वाद दिया और वहां से गायब हो गए। फिर उनके माता पिता ने उन दोनों को अपने साथ अपने घर ले गए।